संत ईश्वर सम्मान 2021 के इस समारोह में हम सबका सौभाग्य है कि हम सब के बीच परम पूजनीय सरसंघ चालक श्रद्धेय मोहन भागवत जी हम सभी को मार्गदर्शन देने के लिए उपस्थित हैं। इस संत ईश्वर सम्मान समिति के अध्यक्ष श्रद्धेय कपिल खन्ना जी, इस सभागार में उपस्थित संत समाज के सभी ऐसे प्रबुद्ध विशिष्ट और यहाँ उपस्थित हमारे सहयोगी माननीय मंत्रीगण, सांसदगण, ऐसे प्रबुद्ध और विशिष्ट कार्यों के निमित्त लगातार सक्रिय रहने वाले यहाँ उपस्थित सभी भाइयों एवं बहनों, सभी बुद्धिजीवियों और उपस्थित सज्जनों, आज बेहद प्रसन्नता का विषय है कि हम ऐसे कार्यक्रम में उपस्थित हैं और उन्हें सम्मानित करने के लिए उपस्थित हैं जो लगातार इस बात के चिंता किए बगैर या इस आशा के बगैर कि हमें कहाँ से, किससे, कैसे सम्मान मिलेगा, बल्कि आपने देखा इस संत ईश्वर सम्मान के उद्देश्यों को कि पूरे देश भर में ऐसे लोग जो लगातार सेवा के कार्य में विविध क्षेत्रों में लगे हुए हैं और जिन्हें न नॉमिनेशन की ना ही कोई सम्मान की इच्छा रहती, वो अपने कार्य कर, करते हुए लगातार कोशिश और अपनी यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं कि हम अपने से कुछ कर सकें। वैसे लोगों का सम्मान करने का यह संस्था लगातार परम पूज्य संघ चालक के मार्गदर्शन में प्रारंभ हुआ और एक बड़े उद्देश्य को पूरा करते हुए लगातार वैसे लोगों को सम्मानित करने का कार्य हो रहा है जो विभिन्न पदों, दायित्वों, जिम्मेदारियों से जुड़ करके कार्य करने वाले के अलावे वैसे लोग जो इस देश के निर्माण में, इस देश के बदलाव में, नए Bharat गढ़ने में प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं। मैं इस इस, इस अवसर पर मैं वैसे सम्मानित होने वाले समस्त लोगों को इस मंच की ओर से प्रणाम करता हूं। मैं अपने हृदय के अंतःकरण से उन्हें नमन करता हूं और मैं इस बात के लिए जिस जीवन चरित्र को लेकर यह कार्य प्रारंभ हुआ है, जिनका वृत्त आपने देखा, जीवन वृत्त आपने देखा, जिनके प्रेरणा से यह कार्य प्रारंभ हुआ, वैसे महान विभूति को मैं सत सत नमन करता हूँ। हम सभी अपने अपने कार्यों में, अपने अपने दायित्व में लगे हुए हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो कार्य और जिस परिणाम की अनुभूति हम सबको होती है, जब हम स्वयं को, स्वयं की जिम्मेदारी निर्धारित करके करते हैं। हमें किसी ने दायित्व दिया है, हमारी उस दायित्व के नाते जिम्मेदारी है, यह एक स्वाभाविक कार्य क्षेत्र है, लेकिन जिसे कोई दायित्व नहीं देता और स्वयं अपना दायित्व समझ करके काम करता है, वह वास्तविक रूप में राष्ट्र निर्माण के उद्देश्य को पूरा करने वाला Bharat माता का असली संतान कहलाता है। और मैं समझता हूं कि उन्हीं को सम्मानित करने के लिए आज ऐसे कार्यक्रम का आयोजन हुआ है। जब मुझे इस बात की सूचना दी गई कि इस तरह का कार्यक्रम के आयोजन में आपको भी शामिल होना है, मन आनंदित हुआ और मुझे खुशी है कि जब हम इस देश में आज संकल्प लेकर, यानी एक तरीके से आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे और नए संकल्प के साथ जनजाति गौरव दिवस मना रहे हैं कि Bharat को, Bharat के सुदूरवर्ती क्षेत्र में रहने वाले लोगों को मिलकर हम Bharat गढ़ने में कैसे प्रमुख निभा, भूमिका निभाएं। और उसी कड़ी में जब मैं यह देख रहा था कि सम्मानित होने वाले लोग, तो उसमें एक जनजातीय क्षेत्र, एक ग्रामीण क्षेत्र, एक महिला एवं बाल विकास और समाज के सामाजिक कार्यों से लेकर विभिन्न भूमिकाओं में विशेष योगदान देने वाले ऐसे लोगों का सम्मान, यह जो कार्य क्षेत्र है यह वास्तविक रूप से Bharat को गढ़ने का प्रमुख सूत्र भी है और प्रमुख रास्ता भी है।
आज मैं इस अवसर पर बहुत ज़्यादा नहीं कहते हुए, क्योंकि एक अभूतपूर्व फैसला माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में हुआ है कि भगवान Birsa Munda के जन्मदिन के अवसर पर हम पूरे देश में न केवल इस वर्ष बल्कि प्रत्येक वर्ष जनजाति गौरव दिवस मनाएंगे। देश के आज़ादी के लंबे कालखंड में हम सब ने बहुत सारे ऐसे अनुभव किए हैं, लेकिन एक नया अनुभव जो हमें संकल्प देता है कि सुदूरवर्ती क्षेत्र में रहने वाले जनजाति समाज जब तक आगे नहीं बढ़ेगा, देश को आगे बढ़ाने का जो हमारा लक्ष्य है वो पूरा नहीं होगा। और आज़ादी के अमृत महोत्सव में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई Modi के नेतृत्व में जनजातीय गौरव दिवस का घोषणा और प्रत्येक वर्ष इस आयोजन को अच्छे ढंग से करना, ये मैं समझता हूँ कि अभूतपूर्व फैसला आज़ादी के लंबे कालखंड के बाद हम सब ने लिया है। जनजाति क्षेत्र को यदि हम देखें तो चाहे वो लेह लद्दाख, जम्मू कश्मीर, उत्तरांचल, हिमाचल, अरुणाचल, सिक्किम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ये सारे जो हमारे चौहद्दी है, सारे सीमा क्षेत्रों पर हमारे जनजाति समाज के लोग रहते हैं। उसके विकास में हमारा मंत्रालय जहां कार्य कर रहा है, वहीं जनजाति गौरव दिवस के माध्यम से नए संकल्पों के साथ, सीमा सुरक्षा के साथ Bharat का निर्माण करने का संकल्प लेते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। और मैं समझता हूं कि ऐसे आयोजनों के माध्यम से जब जनजाति क्षेत्रों के ऐसे सामाजिक कार्यों में विशिष्ट सेवा में लगे हुए लोगों को सम्मान मिलता है तो स्वाभाविक रूप से और अधिक शक्ति मिलती है। और मैं समझता हूं कि जहां यह आज़ादी का अमृत महोत्सव, जहां जनजाति गौरव दिवस, वहीं संत ईश्वर सम्मान के माध्यम से हम पुनर्जागरण के दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। मैं इन्हीं शुभकामनाओं के साथ, इन्हीं सब बातों के साथ मैं आभार व्यक्त करता हूं। माननीय आ,।